Hello everyone, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि मटके की सफाई कितने दिन पे करनी चाहिए, क्यों करनी चाहिए और कैसे करनी चाहिए। कैसे करनी चाहिए हम बाद में देखेंगे। हम बात करते हैं कि कितने दिनों में करनी चाहिए। मटके की सफाई आपको ऑलमोस्ट महीने में एक बार कर ही लेनी चाहिए। ये डिपेंड करता है आपके वाटर पे। अगर आप फिल्टर वाटर डालते हो अपने मटके में तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप नॉर्मल वाटर अगर मटके में डालते हो तो आपको महीने में एक बार सफाई करनी होगी। ओके, तो हम बात करते हैं अब कि मटके की सफाई जो है क्यों करनी चाहिए। देखिए, मटके की सफाई हमें क्यों करनी चाहिए। मटका जो है पानी को साफ़ करता है, यानी कि पानी को जब साफ़ करता है तो उसमें कोई मशीन लगा नहीं है कि वो उस जो गंदगी को है बाहर फेंके कहीं फेंके, तो यानी उसी में ऑब्जर्व करके रख लेता है, यानी मिट्टी में। यानी कि जब प्लास्टिक का बॉटल आप यूज़ किए होंगे तो वो प्लास्टिक का बॉटल में थोड़ा थोड़ा कचरा चारों तरफ से जमा हो जाता है। वो क्या होता है, वो नीचे से ख़राब होने लगता है। तो वो सब काम जो है मटके में भी होने लगते हैं। तो इसी कारण हमें सफाई करना पड़ता है। एक व्यूअर का हमें कमेंट भी आया कि मटके से स्मेल आ रही है, मतलब वो मटका इतना गंदा हो गया ना कि अंदर से स्मेल भी आ रही है। तो हमारे पास भी एक हुआ था, एक बार क्या हुआ, मटके में पानी स्टोर होता गया होता गया, जिसके कारण कुछ दो तीन महीने तक बरसात का पानी इसमें जमा हो गया। उसके बाद मैंने जब चेक किया इस मटके का, यही मटका है जो देख सकते हो, ये पूरा चारों तरफ से इस तरीक़ा से हो गया है, because of that reason कि इसमें पूरा ये जो काई लगता है ना, काई बोल सकते हो, वो लग गया था, जिसके कारण स्मेल आने लगा था। तो इस तरीक़ा से ये मटके की अभी भी स्मेल आ रही है। तो इसको मैंने किस तरीक़ा से अभी करूँगा, ट्रीटमेंट क्या है इसका, इस वीडियो में पूरा बताऊंगा। अब हम बात कर लेते हैं, अब हम आपको दिखाएंगे कि मटके की सफाई किस तरीक़ा से होनी चाहिए। ओके, उसके लिए भी कुछ चीज़ चाहिए, वो क्या है और किस तरीके से आपको करना है वो दिखाता हूँ। ओके, तो मटके की सफाई प्रोसेस बाय प्रोसेस हमें करनी है। ओके, तो उनमें से पहला हमारा जो काम होगा वो होगा हमारा मटका पहले खाली कर लेना है। कोई भी पानी हो इसको खाली कर लेना है। उसके बाद मटके को जितना हो सके नॉर्मल पानी से आपको धो लेने हैं। देख सकते हो वीडियो में इस तरीक़ा से हमें धोने हैं, मटके को पूरा धो लेने हैं, साफ़ कर लेने हैं। उसके बाद इस मटके को करीब, वो डिपेंड करता है कि मटका आपका कितना ज़्यादा स्मेल करता है। जैसे आपका स्मेल नहीं कर रहा है, पानी ठंडा नहीं कर रहा है, स्मेल भी नहीं कर रहा है, पानी ठंडा नहीं हो रहा है, तो उसके कारण आप दो से तीन घंटे डायरेक्ट सनलाइट में आप डालोगे मटके को। ओके, लेकिन अगर आपका मटका स्मेल बहुत बहुत ज़्यादा कर रहा है, मतलब वो पानी पीने लायक नहीं है, स्मेलिंग वाटर है, तो उस मटके को करीब दो दिन, दो दिन जैसे बहुत ज़्यादा कर मैं बता रहा हूँ, अगर कम स्मेल कर रहा है तो एक दिन, मतलब डायरेक्ट सनलाइट में मटके को छोड़ देना है। इस तरीक़ा से ये मुंह के नीचे ऐसा इस तरीक़ा से रखना है ताकि इसमें डायरेक्ट सनलाइट आए। इस तरीक़ा से आपको मटके को वहाँ डालना है।
ओके, अब तीसरा प्रोसेस हमारा क्या है, ये दो प्रोसेस आपको पहले फॉलो कर लेने हैं, चाहे मटके की कोई भी PROBLEM हो, यूनिवर्सल PROBLEM। मटके की सबसे बड़ी PROBLEM क्या हो जाती है, जैसे ही मटका पुराना होता है तो दोनों रीजन हमें जनरेट होने लगता है, पानी ठंडा भी नहीं होता है और स्मेल भी करने लगता है। तो ये दोनों के लिए एक ही चीज़ अप्लाई करना है। अब हमारा तीसरा क्या आता है, तीसरा बात हमें क्या फॉलो करना है, जो लास्ट होगा हमारा, उसके लिए हमें करना है कि मटके की सफाई किस चीज़ से करनी है। ओके, कोई भी हमारा जो रगड़ने वाला चीज़ है उसको यूज नहीं कर रहे हैं हम। एक नींबू, एक नींबू यस, जो दो से तीन रुपए में आपको मिल जाएगा, किसी भी जगह सब्जी लेने जाओ आप खरीद लो नींबू को, उससे हम मटके की सफाई करेंगे। चलिए, डायरेक्ट सनलाइट डायरेक्ट सनलाइट में हमने मटके को करीब छः घंटा डाला है। ओके, ऑलमोस्ट हम लेते हैं छः घंटा हमने डाला। उसके बाद आपको क्या करना है, मार्केट से एक नींबू, ये आपके घर में हो सकता है। <laughs> ओके, कुछ ज़्यादा खर्च नहीं है, कुछ नहीं, दो रुपये के खर्च है बस। ओके, एक नींबू हमें लेने हैं। उसके बाद ये मटका देख सकते हो, शायद अंदर आपको दिख रहा होगा पूरा गंदा है, पूरा गंदा है ये ये पूरा धूप में सूखा हुआ मटका है, पूरा सूखा हुआ मटका जो अपना सूख जाए। ओके, उसके बाद इसमें पानी डाल देने हैं। पहले आपको इसमें पानी डालने हैं, जितना हो सके आपको उपलब्ध उतना पानी आप डाल सकते हो, ज़्यादा भरेंगे भी नहीं, ज़रूरत नहीं है हमें भरने का। ओके, उसके बाद पानी डालने के बाद ये नींबू आप करीब चार टुकड़ों में काट लोगे। चार टुकड़ों चार टुकड़े हमारा नींबू का होना चाहिए। ये दो, ये दो, बराबर, इस तरीका से इसमें हम छोड़ देंगे इसको डायरेक्ट। हमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है, बहुत सिंपल मेथड मैं आपको बता रहा हूँ किस तरीका से ये ऐसा मैंने किया है इसलिए आपको बता रहा हूँ। ओके, उसके बाद ये जो है नींबू को पूरा इसमें निचोड़ना है, जितना चाहे। अगर आपको बहुत ज़्यादा स्मेल कर रहा है आपका मटका तो आप दो तीन नींबू एक साथ निचोड़ सकते हो, इससे कोई नुकसान नहीं होता, आप नींबू खाने वाला चीज़ होता है। ओके, इसको हम पूरा इसमें निचोड़ देंगे इस तरीके से। आप जानते हो नींबू कैसा भी बड़े बड़े ब्रांड में भी नींबू का यूज़ किया जाता है। नींबू आप इसके बाद अभी हमारा जो दो बचा हुआ है, क्या होता है काफ़ी दिन तक पानी यूज करने के कारण या इसके जो होते हैं मटके में इस तरीक़ा से थोड़ा थोड़ा बूंद बूंद टाइप से अंदर से बनाया जाता है, जिसके कारण पानी ठंडा होता है और वही बंद होने लगता है हमारा पुराना होने के कारण, जिसके कारण आपका पानी ठंडा नहीं होता है। ज़्यादा दिन पानी छोड़ देते तो पानी गंदा होता है और स्मेल करने लगता है, वो सब स्मेल नहीं होना चाहिए। ओके, तो ये सब डाला हमने। उसके बाद इसको उसको थोड़ा आपको मिलाना है, इसे मिलाते हैं थोड़ा थोड़ा इस तरीक़ा से आपको मिलाना है, ताकि करीब चार से पाँच मिनट पानी को पूरा जहाँ जहाँ गंदा है वहाँ।
ताकि ये हर जगह का साफ़ हो जाए। बाहर से भी आप साफ़ करके कलर कर सकते हो। ये वैसे नया मटका है, नए मटके में कोई दिक्कत नहीं है, जैसे पुराना हो जाए उसको। ये आपको ऐसा करना है कोई भी मटके में जिसके पानी स्मेल आ रही हो, वो सब सब इसको दूर करने के कारण ये सब ज़रूरी होता है हमारे लिए। ओके, तो ऐसा हमने कर दिया। अभी आप देख सकते हो पानी का क्या कंडीशन है इसमें। ये पूरा हमने किया, अंदर पूरा नींबू पानी बन गया है हमारा, लेकिन ये नींबू पानी हमारे यूज़ के लिए नहीं है, इसको साफ़ करने के लिए। अब हम इसको करीब दो घंटे इसी हालत में फिर से छोड़ देंगे और इसको फिर से हम धूप में डाल देंगे करीब दो घंटे। ओके, दो घंटे करीब हम इसको धूप में डालेंगे। ये रहा धूप हमारा, हम इसमें इधर डाल दिए। ओके, अभी देख सकते हो अब डायरेक्ट।
चलिए अब हमारा दो घंटा पूरा हो चुका है। उसके बाद इसमें देख सकते हो जो पानी है ना, इसको अब हम निकाल देंगे, पूरा अच्छे तरीका से साफ कर लेंगे, एक बार रगड़ेंगे। ये प्रोसेस पूरा फुलफिल है और उन भी मटके के लिए जो मटका पूरा सेंट हो गया है, मतलब वो पानी पीने तो क्या, मतलब मतलब अगर सामने भी आए तो भी गंदा लगे, वैसे मटके की ये प्रोसेस है, थोड़ा लंबा जाता है बट ये एप्लीकेबल है। पूरा पानी साफ़ करने के बाद वो पानी आपको फेंक देने हैं। ओके, वो पानी की कोई ज़रूरत नहीं है। अब हमारा ये जो मटका है अभी जितना क्लीन हुआ हो चुका। अब उसके बाद मतलब अंदर से अगर थोड़ा थोड़ा भी कुछ भी लगा हुआ है उसके लिए भी आपको साफ़ करने को देखना होगा। अभी आप देख सकते हो इसके अंदर में पूरा क्लीन क्लीन हो चुका है, ज़्यादा कुछ लगा हुआ नहीं है। ओके, आप देख देख पा रहे होंगे, मतलब हमारा मटका है ना पूरा अंदर से पूरा क्लीन हो गया है। ओके, अभी बात का प्रोसेस, अभी भी कुछ पॉइंट है जो बचा हुआ है, अभी आप स्किप कर दोगे इसके लिए ही नुकसान हो जाता है, बाद में आप कहते हो कि हो ही नहीं रहा है, गलत बताया, ऐसा नहीं है। ओके, तो ऐसा मैंने किया है इसके लिए बता रहा हूँ। ओके, तो ये मटका हमारा रेडी है। अब हम इसको क्या करेंगे ये भी मैटर करता है, मतलब ये वीडियो जो है ना, मतलब हर एक जो पॉइंट है इंटर रिलेटेड है। ओके, जैसे इतना हो गया, इसके बाद अब हमें क्या करना है वो ध्यान रखना है। आपको मटके को इस तरीक़ा से रखना है ताकि नीचे का जो है ना नीचे खुला रहे और मटका आ रहा हुआ रहे, ताकि इसमें इस तरीक़ा से आपको रखना है। ओके, आप देख पा रहे हो, ताकि पूरा पानी भी निकल जाएगा और उसमें हवा जाएगा, जिसके कारण और भी मटका हमारा प्योर हो जाएगा। ओके, तो इस तरीक़ा से थोड़ा ये ध्यान आपको रखना पड़ेगा। और ऊपर से भी ये चीज़ आपको करना है करीब तीन से चार घंटे। ओके, अभी क्या है प्रॉब्लम मटका में हुआ है तो थोड़ा हमको टाइम तो देना ही पड़ेगा। ओके, बाकी आपका ज़्यादा स्मेल नहीं करता तो आप एक घंटे दो घंटे भी बहुत है। ओके, चार घंटे में एवरेज ले रहा हूँ, इतना रखना है ताकि उसका पूरा पानी भी क्लीन हो जाए और हमारा मटका साफ हो जाए। इसको करने के बाद आपको जैसे नए मटके खरीदते हो तो पानी उसमें डाल के चौबीस घंटे छोड़ते हो, वैसे ही इसमें फिर से पानी डाल देना है, चौबीस घंटे के लिए पानी डाल के छोड़ देना है। एज लाइक this, चौबीस घंटे के लिए पानी डाल के छोड़ देना है। उसके बाद मटके को फिर से नया पानी डाल के यूज करना है। ओके, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएंगे और लाइक करना मत।